होटेल राजमहल एपिसोड 61 महरा इंसाफ विशाल और दिव्या को अपने सामने लिफ्ट खुलती हुई नजर आती है जिसमें उसी औरत की आत्मा दिखाई देती है जो हिने एक रात पहले मिले थी वो भयानक औरत अपने हाथ में आधाध हुरा सा दिखने वाला बच्चा पकड़े गुस्से में विशाल और दिव्या की तरफ ही घूर रही है उस औरत का पूरा शरीर खुन से लटपत है उसके बालों से खुन लगातार रिस्ता जा रहा होता है और वहीं जो बच्चा उस औरत ने अपनी गोद में पकड़ा हुआ है उसे बच्चा कहना ठीक नहीं होगा क्योंकि वो खुन से सना एक मास के लोथड़े के समान दिखाई दे रहा है जिसमें से लगातार खुन तपकता जा रहा है विशाल और दिव्या अपने सामने का ये नजारा देखकर गबरा जाते है तब ही उस औरत ने बिना पलक जपका है विशाल और दिव्या से कहा तहा है मारा और मारी बेटी का कादिल उस औरत का कुस्ता देख कर और उसकी बाते सुनकर विशाल और दिव्या के रॉंग्टे खड़े हो जाते हैं वो डर के कारण पंसी और मुर्ली को भी पुकारते हैं लेकिन इस वक्त वहाँ पर उनके अलावा और कोई भी नहीं है विशाल ने धीरे से फुस फुसाते हुए कहां कहां गायर पुजाते हैं ये लोग जब हमें इनकी सबसे साधा जरुरत होती है वहीं उस औरत की आवाज से ऐसा लग रहा है मानो कई सारे लोग एक साथ आपस में बात कर रहे हूं उनकी आवाजे जैसे आपस में खुल रही हूँ वो औरत इतनी जोर-जोर से सास ले रही है जिसकी आवाज इतनी तेज और दरावनी है जिसे विशाल और दिव्या के कान भी बर्दाश नहीं कर पा रही है इन आवाजों को सुनकर दिव्या और विशाल डर से थर-थर कापने लगते हैं वो वो आ रहा है वो आ जाएगा विशाल ने घबराते हुए उस औरत की बात का जवाब दिया अभी उस औरत ने चिलाते हुए कहा अगर मारा और मारी बच्ची का कादिर यहां ना आयो तो मैं तुम दूलो को मार कर यहां आत्मा बनाके गैस कर दूंगे इतना कहकर वो औरत धीमे धीमे कदमों से विशाल और दिव्या की तरफ ही बढ़ने लगी कि तबी अचानक से एक तेज हावाज हुई और होटेल राजमहल के दरवाजे अपने आप खुलते चले गए तिव्या और विशान ने पीछे मुड़कर देखा तो दरवाजे से वही ठाकुर सुजान सिंग अंदर आ रहा है वो होटेल राजमहल को देखकर इतना जादा हैरान है कि उसकी नजरे किसी और चीज़ पर जाही नहीं रही होती ये ये तो होटेल राजमहल ही है ये तो कई साल पहले जलकर राख हो चुका था तो आज ये इस तरह से डर और घबरहाट के वज़ा से सुजान सिंग पसीने से तरबदर होने लगा उसे समझ में नहीं आ रहा कि ये सब आखिर यहां हो गया रहा है दिव्या और विशाल ने तुरंत हैरान होकर लिफ्ट की तरफ देखा तो वहाँ पर अब कोई भी नहीं है और सब कुछ बिलकुल शान्त हो चुका है जैसे यहाँ पहले कुछ हुआ ही नहो लेकिन ठाकुर सुजान सिंग को वहाँ देखकर दोनों चैन की सास लेते हैं और खुद भी सुजान सिंग की और बढ़ने लगते हैं तभी ठाकुर सुजान सिंग गुस्से में विशाल और दिव्या को देखते हुए कहता है यो बुलाया महारे को यहाँ बताओ, क्या कहना चाते थे तुम महारे को विशाल ने ठाकुर सुजान सिंग को जबाब देते हुए कहा तुम्हें सब पता चल जाएगा ठाकुर बस कुछ देर इंतिजार तो करो विशाल के इतना कहते ही अचानक से होटेल राज महल की सारी लाइटे जन्ने बुझने लगी और देखते ही देखते एक धंडी हवा का तेज जोका बवंडर की तरहा आया जिससे सुजान सिंग के शरीर में एक सिहरन सी दोड़ गए वो एक अंजाने खौफ की वज़ा से कांप उठा इससे पहले की सुजान सिंग कुछ बोल पाता सीडियों से आती एक आवाज ने होटेल राज महल में फैली खामोशी को तोर दिया आ गए बन्ना आओ आओ मैं और थारी बेटी पिछले साथ सालों से थारा ही इंतजार कर रहे हैं यहां आओ मारे पास आओ देखो पन्ना थारी बेटी थारे को ही पुकार रही है आओ इसका चेहरा तो देखो एक बार इस आवाज को सुनते ही सुजान सिंग धर धर कामने लगा और उसे अपने दिल की धरकने अपने कानों तक सुनाई देने लगती है और उसे विश्वास ही नहीं हो रहा होता है कि वो ये सब कुछ क्या देख और सुन रहा है सुजान सिंग ने हैरान होते हुए कहा ये तो ये तो नंदनी की आवाज है नंदनी की आवाज? पर यहां कैसे? वो तो मर चुकी है मगर तब ही सीडियों से किसी की पाइलों की चंद चंद की आवाज उसे सुनाई थी और धीरे धीरे ये आवाज वहाँ पूरे होटेल राज महल में गूंचने लगी विशाल, दिव्या और सुजान सिंग तीनों ने एक साथ सीडियों की तरफ देखा उस वक सीडियों से नंदनी नीचे उतर रही है सुजान सिंग ने देखा कि उसकी पत्नी नंदनी अपने हाथ में बच्चा लिए उतर रही होती है सुजान सिंग ने देखा नंदनी बिल्कुल साथ साल पहले की तरह ही दिखती है उसका वही भोला मासूम सा चहरा वही प्यारी मुस्कुराहट और हातों से चूडियों की खंखनाहट वहाँ आने लगती है नंदनी सुजान सिंग की ओर देखते हुए अपना हाथ आगे करते हुए कहती है आओ कुवर्सा देखो थारी छोरी को बिल्कुल थारे पे गई है इस पर चौकते हुए सुजान सिंग आगे बढ़ता जाता है उसके कदम जैसे उसके बस में ही नहीं है और तब ही अचानक से सुजान सिंग की नजरे अपने सामने जो नजारा देखती है वो देखकर उसकी रूर तक काप उठती है क्योंकि उसकी बच्ची का चेहरा एक सामान ने चेहरा नहीं है ना चेहरे की आकरिती है ना आखे है चेहरा बिल्कुल मास का लोथड़ा नजरा रहा है और ये देखते ही सुजान सिंग हडबडाते हुए गिर पड़ता है और जैसे ही उठता है उसे घबराहट होने लगती है तब ही नंदनी कहती है क्यों? क्या हुआ? ठारी बेटी को नहीं देखोगे? इस पर सुजान सिंग अपनी घबराहट को छिपाते हुए नंदनी से कहता है महरे को नहीं देखनी थारी छोरी को इतना सुनते ही नंदनी का मासूम सा दिखने वाला चेहरा अचानक से बदल जाता है और वो गुस्से में चिलाने लगती है इस वक्त उसका चेहरा विभत्स और बेहट दरावना नजर आ रहा होता है चेहरे के कई जगह से मास के लोथड़े लटक रहे है पूरी चमडी जलकर सिकुर चुकी है उस वक्त नंदनी गुस्से से जोर से चिलाती है जिसके बज़ाए से वहां मौझूद हर एक चीज धर धर कापने लगती है और देखते ही देखते वहां मौझूद काँच की खड़कियां और लाइट्स एक एक कर फूटने लगती है और टुकडे टुकडे होकर बिखरने लगते हैं और कांच के किर्चे दिखरते हुए सुजान सिंग पर किरने लगते हैं सुजान सिंग खुद को बचाने के लिए भागने की कुशिश करने लगता है लेकिन वो भाग नहीं पाता और शीशे के कई टुकडे उसके शरीर पर धस जाते है वो दर्द में करहा उड़ता है सुजान सिंग को दर्द में तडपता देख नंदनी उससे कहती है मारा कुछ हिसाब किताब ठारे से अभी बाकी है और वही करने के लिए मनने ठारे को यहाँ पर बुलाया है आज मैं अपना हिसाब किताब किये बिना ठाले को यहां से नहीं चाले दूंगे बनना सुजान सिंग को उस वक्त ऐसा लगता है मानो वो कोई डरावना सपना देख रहा हो क्योंकि आज उसके सामने उसकी वही बीवी खड़ी है जिसे वो पिछले साथ सालों से मरा समझ कर अपनी जिंदिगी चैन से गुजार रहा था सुजान सिंग को पहले कुछ भी समझ में नहीं आ रहा होता मगर फिर नंदिनी की बात सुनकर वो हड़ बड़ा हट में उससे बोलता है हिसाब किताब रैबी इनड़ी ये सब तु केब अकवास कर रही है नंदिनी ने गुस्से से गरच देवे कहा मारी इन सब में कोई गलती ना है जो कुछ भी हुआ है वो थारा ही किया धरा है मन्ने थारे को कितना समझाया था कि अपनी जिद छोड़ दे और डक्mor साब के पास चल वकर तू, तू तो अपने आपको जहासी की रानी समझ बैठी थी ये सब तेरी ही गलती है ये सुनते ही, नंदनी कुस्से से आग बबुला हो थी अपने पच्चे की चांद बचाना बारी गलती थी अपने बापु से बोलना कि अपने बच्चे की चांद को चालो, ये गलत था आखिर कौनता बाबा अपने बच्चे को उसके पैदा होने से पहले ही मारने के बारे में सोचता है और तने लगता है कि ये सब कुछ तही था सुजान सिंग ने भी गुस्टे में कहा अरे तो हमारे घर में तीन तीन बच्चिया पहले से ही थी ना क्या तने घर के हालात मालूम ना थे तने पता ना था कि मा बापु साने भी अब पोता ही चाहिए तो तुने क्यों जित की तारे साथ जो कुछ भी हुआ तू उसी के लायक है अरे साथ जो कुछ भी हुआ वो बिल्कुल सही हुआ इतना कहकर सुजान सिंग मुड़कर वहां से दर्वाजी की तरफ बढ़ने लगा मगर तभी अचानक से एक तेज आवाज के साथ होटेल राज महल के दर्वाजे अपने आप बंध हो गए सुजान सिंग को कुछ भी समझ नहीं आया और वो हैरानी से इधर उधर देखने लगा तभी उसे होटेल राज महल की दीवारों से किसी के जोर जोर से हसने की आवाजे आने लगी उसने हडबढाते हुए कहा कौन है? कौन है यहाँ? अगले ही पल सुजान सिंग ने अपने कुर्टे की जेब से बंदूग निकाली और विशाल के उपर तांते हुए कहा बाहर निकाल मारे को यहाँ से अगर मैं मरा ना तो थारे को भी मार के जाओंगा तभी नंदनी धीरे धीरे अपने कद्मों के साथ सुजान सिंग की और वड़ने लगी यह देखते ही दरते हुए सुजान सिंग ने विशाल पर गोली चलाई लेकिन तभी उसके सामने नंदनी आ गई और गोली उसके शरीर में लगी नंदनी को हलका सा जटका लगा लेकिन उसे कुछ भी नहीं हुआ वो बिना रुके सुजान सिंग की तरफ बढ़ती ही चली गई ये देखकर सुजान सिंग की आखे देहशत से बढ़ी होने लगी और उसने डर के कारण एक-एक करके बंदूग की सारी गोलिया नंदनी पर दाग दी जब सुजान सिंग की बंदूग ने भी उसे जवाब दे दिया तो डर के कारण वो धर-धर कापने लगा वही नंदनी गुस्ते में सुजान की आखों में देखती जा रही है उसके बाल खुलकर हवा में उड़ रहे हैं और उसका ये रूप देखकर सुजान सिंग की रूफ तक काप उठी अगले ही बल नंदनी ने अपने एक हाथ से सुजान सिंग की गर्दन को पकड़ कर उसे उपर हवा में उठा दिया थारी ये जो रत नंदनी की भयाना गरच दी हुई आवास पूरे होटेल राज महल में कूँच उठी अले नंदनी ये तु क्या कर रही है हमारे साथ सुजान ने छट पटाते हुए खुद को छुडाने की कोशिश की मगर उसकी सारी कोशिशे नाकाम हो रही है नंदनी को अचानक से भयाना ग्रूप में देखकर दिव्या और विशाल के भी होश ओड़ गए वो दोनों भी बहुत ज़ादा डर गए अरे बीदनी मैं थारा पती हूँ हूँ अपने पती के साथ ऐसा कैसे कर सकती है सुचान सेंग ने काफी मुश्किल से बोलने की कोशिश की नंदनी की पकड उसकी गर्दन पर काफी मस्बूत है और उसे ऐसा लग रहा है जैसे उसका दम घुट रहा हो पती जो अपनी बीवी और बच्चे को मरने के लिए छोड़ गया ओ कैसा पती नंदनी एसे पती होने से तो अच्चा है कि पकड मुझे पहले ही विद्वा कर देता नंदनी मुझे छोड़ दे मैंने कुछ ना किया है मुझे तो पता भी ना था कि वहाँ पर कैसे आग लग गई और कब अब तक सुजान सिंग के दिल की धड़कन तेज हो चुकी है उसके चहरे का रंग लाल होता जा रहा है और उसे हर बीत्ते पल के साथ महसूस हो रहा है कि अब उसकी मौत नस्दीक आ चुकी है इस नजारे के साथ ही होटेल की सारी लाइट जलने बुझने लगी होटेल की दिवारों से बहुत से लोगों के रोने और चिलाने की आवाजे आने नगी अचानक से पूरे होटेल का माहौल बदल गिया नंदनी ने चिलाते हुए कहा अपनी भीवी को मरने के लिए छोड़ दिया था तुमने क्या तुम चानते भी हो कि धारे चाने के बाद मारा क्या हुआ क्या धारे को पता है कि धारे थपड मारने के बाद मैं नीचे बेट के बल गिर गई थी और उसे कारण मारी पच्ची और मैंने तड़ब तड़ब कर अपने तब तोड़ दिया मैं चीकती रही जिलाती रही बार-बार खरे से मदद की भीख बाती रही मगर वोई भी मारी और मारी पच्ची की मदद करने के लिए नहीं आया यहां तक कि मारे को मरने से पहले अपनी बाकी पच्चीों का चेहरत दिखता नसीब ना हुआ और ये सब सिर्फ ठारे का रण हुआ है जिर्फ थाने का लर्ड! मैं भी क्या करता नंदरी? मैं मजबूर था. गार पर पहले से ही तीन मेटिया थी. और तु एक और मेटी को लाने के जिन कर रही थी. गलती दो थारी भी है ना? यही तो कमी है थाने जैसे लोगों की. थारे को लगडा है कि घर का वर्ष सिर्फ छोरे चला सकते हैं और छोरियों को बस चूला चोखा करना है. लेकिन थारी इस चोटी सोच के कारण कितनी छोरियों की जिन्दिगे बरबाद हो जाती है वो थारे को पता भी नहीं है. आजकल की छोरिया बढ़ लिखकर नाम कमा रही है. अपने देश पे ही नहीं, बलकि देश पे भी. हमारा नाम रौशत कर रही है. और थारे जैते लोगों की नोद अब भी जूले चोगिर से उपर उत्तरी पाई है. थारे जैते लोगों को जिने का कोई अग नहीं है. मने बाफ करते नंदनी. मने से और बड़ी भूल हो गई. अपने को धारे और अपनी बच्ची के लिए मा बापु सासे लड़ना चाहिए था. उनकी बात नहीं सुनने चाहिए थी. लेकिन अभी भी हमारी तीनों बेटिया सही सलामत है. और वो मेरे घर आने का इंतजार कर रही है. मारे लिए ना सही. तो कब से कम उनके लिए मारे को छोड़ दे. सुचान सिंग ने नंदनी से माफी की भीग मांगते हुए कहा. ये कहते हुए. उसकी आखों में आसु आ गए. और नंदनी भी उसकी ये हाला देखकर पिखल जाती है. और उसे उठाकर एक कोने में फेक देती है. नहीं नंदनी. ये आदबी तुमसे जूट बोल रहा है. इसने तुम्हारी तीनों बेटियों को घर की नौकरानी बना कर रखा हुआ है. और सिर्फ इतना ही नहीं. उसने एक कम उम्रिकी लड़की से शाधी भी कर ली है. जिससे इसे एक बेटा भी हुआ है. तुम इसकी इ और नफरत से पूरी तरह से लाल हो गई. उसकी सासे इतनी देज हो गई कि पूरे होटेल राजमहल के अंदर उसकी आवाज कूंजने लगी. उसके हाथों पर जगा जगा से नसे उभराई. और उसने गुस्से में आकर इतनी जोर से सुजान सिंग को थपड मारा कि सुजान सिंग सीधा जाकर सामने दीवार से जाटक आया. क्या नंदनी सुजान सिंग की जान को बक्ष देगी या फिर उसकी जान ले लेगी? जानने के लिए आपको सुनना होगा अगला एपिसोड.